तो आज के इस वीडियो में मैं सिक्वाँगा कि कैसे हम अमारे साइकल के सस्पेंशन को स्मूथ कर सकते हैं वह भी घर पर बहुत आसान तरीके से तो अगर आप हमारे चानल पर नहीं है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत बुलना तो मैंने इस देरी के चलिए इस व रुपई का आता है उस ओइल को यूज करना गईस ओओ ग्रीन कलर होता है और इस तरह को इल मत उसकाना गईस में नहीं करता हूं क्योंकि यह यूजड इंजिन ओए ले स्कूटर में यूज़ किया हूँए इंजिन ओए यह आप चाहिए को चैन में डाल सकते हो और मेरित हो तो यही आप से सलाहे कि आप नहीं वाला 20 रुपई का चोटा पैकेट लेना गईस उसी को आपके इंजिन ओल में सॉरी आपके सस्पेंशन में डालना गईस तो जल्दी से में सिखाऊंगा कि कैसे आम साइकल के सस्पेंशन को स्मूथ कर सकते हैं पहले हमें इस पोर्शन को वाइप करके सब कुछ क्लीन करना गईस इधर का सारा डश्ट तो गाईस मेरा तो ख्लीन ही है मैं रोज इसको क्लीन करता हूं जिससे अमारा सस्पेंशन अच्चा मेंटेंड रहेगा तो अब देख सकते हैं मैंने एक साइड क्लीन कर लिया है अब देख सकते हैं इथर कोई भी डेस्टने कुछ डेस्ट नहीं है तो अब हमें इसके उपर ऑइल डालना है कि दर गैस इधर इस तरह सेuencia से दीरे से डालना है आप अब हमें इधर दीरे से आईल डालना है गैस तो गैस अब हमें इसके चारो और भी डालना है एक साइड नहीं तो गैस अब देख सकते हैं मैंने सारे और इस ओईल को डाल दिया है अब एक्ट्रा पोर्शन को ओईल में रिमूग करूंगा कबडे से दीरे से तो गैस और एक बात याद रखने हैं आपको उस साइड के सस्पेंशन में डालते समय हमें डिस्क ब्रेक्स के बहुत कैरफुल रखना है उसके आप पर कुछ न्यूस्पेपर डालो गैस जिससे उसके आप पर ऊपर ऊईल नहीं गिरेगा तो अगर गिर गया तो भी कोई बात जाएगा और आपका सस्पेंशन अटमेटिकली स्मूथ हो जाएगा गास और आपको ध्यान रखना है आप दो दिन में एक बार ओईल डाल सकते हो जिससे यह सस्पेंशन बहुत स्मूथली वर्क करेगा नहीं तो अगर यह कापते तक और और नहीं डालोंगे तो आपके सस् सस्पेंशन बहुत ही आड़ हो जाएगा और अच्छा नहीं काम करेगा तो अब सस्पेंशन को टेस्ट करते हैं अग्याओ कि अग्याओ अग्याओ कि अग्याओ मैंने एकी सस्पेंशन में डाल कर आपको दिकाया है तो ओप आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी तो मैं वीडियो को बहुत एक्ष्टेंड नहीं करना चाहता था इसलिए मैंने एक सस्पेंशन में डाल कर दिकाया तो ओप आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी तो मिलते हैं आपको अग्यों में तिल डाट बाई बाई टाटा